नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज के इस कार्यक्रम में हम चर्चा करने जा रहे हैं सिंह राशि वाले जातकों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहने वाला है। यहाँ एक बात तो आप लिखकर रख लीजिए, सिंह राशि वाले जातकों को अगस्त का महीना एक बड़ा उपहार अवश्य रूप से देकर रहेगा, इसमें किसी प्रकार का संकोच नहीं है। कौन से वो ग्रह हैं जो आपको बड़ा उपहार देने जा रहे हैं, क्या वो उपहार होगा, ये संपूर्ण जानकारी हमेशा की तरह बड़े छोटे शब्दों में आपके सामने प्रदर्शित करने जा रहा हूं, किंतु क्रमबद्धता से समझेंगे कि सर्वप्रथम स्थिति में आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, धन दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, कर्म क्षेत्र की अवस्थाएं किस प्रकार कार्य करेगी, भाग्य दृष्टिकोण, आपकी विद्या, दाम्पत्य जीवन, यात्रा और प्रेम संबंधों की अवस्था अगस्त के महीने में किस प्रकार आपके सामने प्रदर्शित होने जा रही है, यही आपको बताने जा रहा हूं। और जब नियर फ्यूचर को आप पहले ही समझ लें तो अपने नियर फ्यूचर की प्लानिंग में सफलता पाने की परसेंटेज बहुत अधिक मात्रा में आप बढ़ा सकते हैं। एक एक कर कर क्रमबद्धता से समझते हैं कि सर्वप्रथम स्थिति में पहला सुख जिसे शास्त्र कहता है निरोगी काया, वो आपके लिए क्या संकेत दे रहा है। आपके लग्न के स्वामी होते हैं सूर्य महाराज, कहां विराजित हैं तो आपके लिए द्वादश भाव में। 16 अगस्त 2024 को ये अपनी ही राशि में आ जाएंगे। 1 अगस्त से लेकर 15 अगस्त तक की स्थिति के अंदर आपके लिए स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता रहती है। कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं, किंतु थकान ज्यादा होना, भागदौड़ की वजह से आपका बॉडी के अंदर सरदर्द हो रहा है, बॉडी एक्टिव नहीं है, इस प्रकार की छोटी-छोटी गतिविधियां आपको देखने को मिलेंगी। किंतु 16 तारीख को जैसे ही आपके लग्नेश लग्न में आएंगे, ये बेहद सुंदर अवस्था में आपके स्वास्थ्य को पुष्ट करते हुए पाए जाते हैं। बात करें यदि धन दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है, तो आपके धन भाव के स्वामी बुध महाराज लग्न में विराजित हैं और ये अवस्था बहुत ही सुंदर संकेत है कि व्यक्ति अपने कर्म दक्षता, अपने व्यक्तित्व की स्थितियों पर अपनी बुद्धिमत्ता और चातुर्यमता से इस महीने में धन को अर्जित करने में पूर्ण रूप से दक्ष माना जाएगा। यदि आप सिंह राशि के जातक हैं तो अगस्त के महीने में नोटिस कीजिएगा, आप कुछ ऐसे डिसीजन लेंगे, आप कुछ ऐसी एक्टिविटीज करेंगे जो धन को आपकी तरफ आकर्षित करे। बहुत अच्छी अवस्था के अंदर धन दृष्टिकोण आपके लिए कार्य करता हुआ दिखाई देगा। कर्म क्षेत्र की यदि हम चर्चा करते हैं तो कर्म भाव के स्वामी शुक्र महाराज कहाँ विराजित हैं तो आपके लग्न में। कब तक रहने वाले हैं तो शुक्र महाराज 25 अगस्त तक आपके लग्न में ही रहेंगे।
ये कर्म है और ये है लग्न। लग्न क्या है? व्यक्ति का व्यक्तित्व। धन की स्थितियां आप अपने व्यक्तित्व से निहारो। कर्म क्षेत्र में आप अपना 100% बेस्ट दो, आपको कर्म क्षेत्र की स्थितियां बेहद सुंदर अवस्था में काम करेगी, क्योंकि यहाँ पर धन को अर्जित करना और कर्म को अर्जित करना दोनों ही ग्रह आपके लग्न में बने हुए हैं। और इस महीने में यदि आपने सही से प्लानिंग करते हुए अपने कार्यों को सुचारू रूप से पूर्ण किया तो विश्वास मानिए पिछले कई लंबे समय से जो स्थिति आप अचीव नहीं कर पा रहे हो इस महीने में अवश्य रूप से कर लोगे। बात करें यदि भाग्य दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है तो आपके भाग्य भाव के स्वामी मंगल महाराज कहाँ विराजित हैं? आपके कर्म भाव में। कब तक रहेंगे? 26 अगस्त तक। 26 अगस्त तक भाग्य आपका परिपूर्णता से साथ दे रहा है। समझिएगा, धन की स्थितियां आप अपने आप से अर्जित करोगे। शुभ कर्म की स्थिति का योग शुक्र महाराज की स्थिति से प्राप्त हो रहा है और उसमें कौन आपका साथ देगा? तो मंगल महाराज। जहां आपको कर्म क्षेत्र में सफलता दिलाते हुए भाग्य आपका साथ दे और उससे आप धन अर्जित करो, इस प्रकार के बड़े संकेत आपके लिए इस महीने में बन रहे हैं। 26 अगस्त को मंगल एक राशि आगे अर्थात मिथुन में चले जाएंगे, वो भी आपके लिए बहुत अच्छी स्थिति को दर्शाकर दे रहा है। तो यहाँ कर्म क्षेत्र, धन की स्थिति और भाग्य इस महीने में विशेष उपहार देने की बाध्यता आपके लिए ले रहा है। बात करें यदि विद्या दृष्टिकोण की स्थिति क्या संकेत दे रही है तो विद्या भाव के स्वामी गुरु महाराज आपके कर्म में हैं और मंगल महाराज जो इनके शिष्य हैं वो भी इनके साथ युति बना चुके हैं। सेनापति की तरह दृढ़ निश्चय के साथ में यदि आपने इस महीने में अपनी विद्या की स्थितियों को प्राप्त करने का प्रयास किया तो निश्चित रूप से आपको कंपटीशन में सफलता का योग प्राप्त होता है। हायर एजुकेशन में बहुत अच्छी अवस्था के योग आपके लिए एक्टिवेट होते हुए दिखाई देंगे। बात करें यदि आपके लिए यात्रा दृष्टिकोण क्या संकेत दे रहा है तो आपके लग्नेश विराजित हैं द्वादश भाव में। 16 अगस्त के पश्चात ये आपके कर्म भाव में, लग्न भाव में आ जाएंगे। गुरु मंगल शुक्र बुध की युति, ये एक बहुत ही सुंदर संयोग है कि यदि अगस्त के महीने में आप व्यापारिक यात्रा करते हैं आपको सफल होने की परसेंटेज बहुत अधिक मात्रा में देखने को मिलेगी। भौतिक सुखों को अर्जित करने वाली यात्रा तो पूरे महीने की जा सकती है, किंतु यदि आप व्यापारिक यात्राएं कर रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा 26 अगस्त से पहले का प्रयास कीजिएगा। इसमें भाग्य भी आपका साथ देगा और कर्म क्षेत्र में श्रेष्ठ कारक रिजल्ट भी बनते हैं। दाम्पत्य स्थान पर यदि हम चर्चा करें तो दाम्पत्य भाव के स्वामी शनि महाराज वक्र गति में आपके लिए षष्ठम भाव का फल दे रहे हैं। यहाँ थोड़ा सा आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है।
क्योंकि अगर हमने शनि महाराज का फल देखेंगे तो शनि महाराज की स्थिति के आधार पर दाम्पत्य जीवन में इस महीने आप देख सकते हो थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू देखने को मिल रहा है। स्वास्थ्य दृष्टिकोण की स्थिति प्रभावित कर रही है या फिर करियर में छोटे छोटे से ऑब्स्टेकल आ रहे हैं, तो इसे थोड़ा सा बैलेंस करने की आवश्यकता आपको रहेगी। प्रेम संबंध की यदि हम चर्चा करते हैं तो अगस्त का महीना जितने भी लोग रिलेशनशिप में लिप्त हैं उनके लिए बहुत खास रहेगा। अब वो स्थिति जो एक बड़ा उपहार आपको प्राप्त हो रहा है वो क्या है, तो पहली स्थिति में गुरु मंगल की युति, दूसरी अवस्था में शुक्र बुध की युति और 16 अगस्त के पश्चात आपके लग्नेश लग्न में आ रहे हैं। ये एक ऐसा संयोग बन रहा है जो अगस्त के महीने में Singh Rashi वाले जातकों को कोई भी ऐसा उपहार दे जो शायद आपने ना सोचा हो, जिसे हम आकस्मिक लाभ का नाम दिया जाता है। किसी भी प्रकार का आकस्मिक लाभ इस महीने में आपको अवश्य रूप से प्राप्त होगा। हो सकता है वो धन से संबंधित हो, हो सकता है कोई ऐसी गतिविधि जो शायद आपके मन को बड़ा ही प्रसन्न कर दे, ऐसा योग इस महीने में आपके लिए अवश्य रूप से निर्मित हो रहा है। अगर हम शुभ रंग की बात करें कि इस महीने में Singh Rashi वाले जातकों के लिए वो कौन से रंग हैं जो आपके जीवन में भर देंगे खुशहाली, तो कोई भी जितना ज्यादा संभवत रहता है आप लाल रंग का, पीले रंग का, हरे रंग का और सफेद रंग का प्रयोजन करते हैं खाने में, पहनने में, आसपास के वातावरण में, ये आपके लिए बहुत ही सकारात्मक दृष्टिकोण को दर्शा कर देगा। इस महीने में ब्लैक और ब्लू को आपको थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। शुभ दिवस की यदि हम चर्चा करते हैं तो कोई भी शुभ कार्य कर रहे हैं, मांगलिक कार्य कर रहे हैं, पैसे का लेन देन कर रहे हैं, प्रयास कीजिए मंगलवार के दिन, बुधवार के दिन, गुरुवार और शुक्रवार के दिन किया हुआ कोई भी बड़ा कार्य आपके लिए सफलता की परसेंटेज को बढ़ाता हुआ पाया जाएगा। शुभ अंक की यदि हम चर्चा करते हैं तो इस महीने के आपके लिए शुभ अंक रहेंगे एक, आठ, नौ और तीन। इनको सिंगल डिजिट में या टोटल के मूलांक में किसी भी प्रकार से आपने प्रयोजन बनाया तो यही अंक बन जाते हैं आपके लिए लकी चार्म। इस युति को इस महीने में आप एक्टिवेट कीजिए मंगल और गुरु महाराज को, तो ओम गुरुवे नमः का जाप करना, ओम भौमाय नमः का जाप करना, चलते फिरते ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना। अगर संभव रहता है तो चारों मंगलवार सुंदरकांड का पाठ करना, अन्यथा नित्य एक हनुमान चालीसा का पाठ करने की स्थिति इस महीने में निश्चित रूप से दिलाएगी आपको एक बड़ा उपहार। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई यह जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।